Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. So last lecture के अंदर हमने exercise 4A के जो first 15 questions थे, उनको हमने discuss कर लिया था. तो आज के lecture के अंदर हम उसी exercise के जो बाकिये questions रह गए थे, उनको discuss करने वाले हैं. तो बिने कोई time waste किये, चलिए शुरू करते हैं. Alright, तो सबसे पहला question आज जो हमने discuss करना है, वो है, write an expression for the pressure at a point inside a liquid. Explain the meaning of the symbols used. देखे, अगर हम बात कर रहे हैं pressure की, तो वो होता है पीए प्लस H ρो G, जहांपे पीए का मतलब होता है प्लस है प्लस है प्लस होटा है अटमोस्फेरिक प्रेशर, प्लस होता है प्लस होता है आपका डेप्थ, from the surface of liquid, ठीक है, रो होता है पीटा आपका density of a liquid, और G हमारी होता है पीटा, acceleration due to gravity, ठीक है जी next question में कहता है deduce an expression for the pressure at a depth inside the liquid so देखे यह जो formula है मैंने आपको बताया था कि किस तरह से drive करना है अगर आप इसको अच्छी तरह समभना चाहते हैं तो please जो मैंने वीडियो अपलोड करी है उनमें जाके इसको जुरूर देखिए so next question में कहता है कि how does the pressure at a certain depth in sea water differ from that at the same depth in the river water तो सबसे पहली बात आपको बता दूँ कि in general जब हम pressure को represent करते तो वो h rho g से represent होता है h यहाँ पे आपका depth बताता है उस point का जो कि इन दोनों case में same है g होते है acceleration due to gravity जिसकी जो average value है वो हमारे पास 9.8 meter per second square होता है तो इसका मतलब यह हुआ कि जिस particular liquid की density जादा होगी उसका pressure जादा होगा so जहां तक हम sea water की बात करते हैं तो उसकी density जादा होती है as compared to density of river water so therefore pressure at a certain depth जो sea में होगा वो जादा होगा as compared to river water के अगर मैं same depth पर चेक कर रहा हूँ तो ठीक है next question में कहता है कि pressure at free surface of water lake is P1 while at a point at depth H below its free surface is P2 so how are P1 and P2 related so देखिए बहुत simple है जो P2 है वो हो जाएगा P1 plus H rho G कहता कि which is more P1 और P2 आप देखे सकते हैं P2 बड़ा है मेरे P1 से ठीक है so यह है आपका required answer next question में कहता है कि explain why a gas bubble released at the bottom of a lake grows in size as it rises to the surface of lake तो मैंने आपको इसके बारे में अच्छी से समझाया था कि जैसे bubble आपका नीचे से उपर उपर जाता है वैसे वैसे उस पर pressure कम होता है और फिर according to boys law जो pressure है वो inversely proportional to volume होता है तो जिस तरह से bubble उपर जाएगा pressure कम होगा और जो bubble का volume है वो बढ़ना शुरू हो जाता है तो अगर आप इसको अच्छी तरह फिर से समझना चाहते हैं तो मैंने इसके वीडियो डाली हुई है आप जिरूर उसको जाके देखना similarly हमने यह जो dam वाला example था इसको भी हमने study किया था कहता था कि a dam has broader walls at the bottom than at the top तो explanation तो आपके सामने मैंने लिखी हुई है बट मैंने साथ साथ आपको बताया था यह कि जैसे आप नीचे जाते है वैसे इसका जो pressure है वो बढ़ जाता है और pressure बढ़ जाने की वज़े से जो उसका जो base होता है वहाँ पर जो basically उसका जो bottom होता है वहाँ मुझे thick wall रखने पड़ती है as compared to the top फिर हमने discuss किया था diver suit के बारे में जिसमें मैंने आपको कहा था कि हमारे जो शरीर है उसका एक blood pressure होता है जो atmospheric pressure को balance करता होता है अब हमें जैसे ऐसे नीचे जाएंगे pressure आपको increase करेगा so to maintain the pressure हमें एक diving suit की जरूरत होती है जो जो extra pressure impact करें वो उसको compensate कर सके next मरबस आता है state the law of liquid pressure तो मैंने ये पांचों आपके साथ discuss किये थे पहला की depth के साथ ये increase करता है horizontal plane में देखेंगे तो हमेशा जो pressure के value सेम रहती है pressure हर जगाओं पे distribute होता है अगर मेरे पास जो liquid है वो मैं different ले ले लेता हूँ तो same depth पे भी सबकी value क्या होगी different होगी liquid 6 is on level मतलब अपने pressure को maintain करने के लिए पानी अपने जो height है वो अपना maintain कर लेता है और इसके उपर भी मैंने आपको एक example करके बताया था next है a tall vertical cylinder filled with water देखें ये आपका cylinder है ये मैं आपको 2-3 बार discuss कर चुका हूँ इसमें 2 points बनाए गए थे ठीक है एक A point था एक आपका B point था इस condition कहता है कि इसके observation क्या होगी तो observation ये देखने क्यों मिलती है कि जो point मेरे bottom के नजदीक होता है उसका throw जादा होता है as compared to उपर and the reason यही था कि अगर मेरी depth जो है from the surface of liquid बढ़ेगा तो pressure बढ़ेगा तो उसका जो throw है वो भी आपका बढ़ेगा next two application of Pascal low तो hydraulic press, hydraulic jack, hydraulic brake इन समय पासकलो का इस्तेमाल होता है explain the principle तो ये मैंने आपको बताया था कि जितने भी hydraulic machine आपके काम करते हैं वो actually जिस principle बेस्ट है वो है आपका Pascal low जिसके अंदर हम small force apply करते हैं और मुझे ज़ादा force जो है वो मुझे मिल जाती है clear हो गया so next है name and state the principle on which hydraulic press works and write one use of the hydraulic press तो देखे जहां तक principle की बात है वहाँ तो मैं अपना पासकलो लिख दूँगा लेकिन जहां तक ये जो use की बात कर रहा है ये जो hydraulic press के बारे में बात कर रहा है ये हमारे syllabus में नहीं है तो ये question आपने नहीं करना है similarly ये 30th question है ये भी आपने नहीं करना है hydraulic jack भी आपके syllabus में नहीं है तो ये भी आपने नहीं करना है explain the working of a hydraulic break ये भी आपने नहीं करना because ये आपके syllabus में नहीं है next ये करेंगे जुरूर कहता है complete the following sentences कहता है the pressure at a depth h in a liquid of density rho is h rho g h rho g yeah the pressure is a dash in all direction about a point in a liquid so is same same pressure at all points at the same depth is same next time pressure at a point inside the liquid is directly proportional to its depth और नीचे कहता है pressure of a liquid at a given depth is यह भी directly proportion भी आप यहीं पर लिखोगे the density of a liquid ठीक है तो यह है आपको कोशन और यह रहे आपके answer I hope आपको कोशन और उनके answer समझ में आगे होंगे ठीक है तो आज के लेक्शर के अंदर हमने exercise 4a के जो बाकी कोशन रह गए थे उनको हमने discuss कर लिया है अगर आपको कोई भी टॉपिक या कोई भी कोशन समझ में नहीं आया तो जो वीडियो मैंने upload की हुई है प्लीज उनको जरूर देखे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक इट शेर इट एन सब्सक्राइब इट आज के लिए बस इतना ही thank you so much